नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप बच्चों के स्वेटर में या फिर किसी लेडीज़ प्रोजेक्ट में डालिए, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें छः के मल्टीपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा। छः छः फंदे हम गिने तो लास्ट में हमारे पास दो फंदा आना चाहिए। तो मैंने इसमें बीस फंदे डाले हैं और बॉर्डर बनाने के बाद पहली लाइन में सभी फंदे सीधे बना लेंगे। तो पहली लाइन में हमने सभी फंदे सीधे बना लिए और दूसरी लाइन में सभी फंदे सीधे ही बना लेंगे। ये हमारा डिज़ाइन का हिस्सा नहीं है, ये हमने डिज़ाइन के लिए बेस तैयार किया है। तो दो लाइन हमने आगे से भी सीधा बुना और पीछे से भी सीधा बुना, जिससे उल्टे फंदे की एक धारी आ गई। तो डिज़ाइन का पहला लाइन सामने से और दूसरे रंग के ऊन से पहला फंदा सीधा बुन लेंगे, दूसरे फंदे को हमें स्लिप करना है, फिर चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार। अगले फंदे को हमें स्लिप करना है। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। अब अगला फंदा हम स्लिप करेंगे, ये एक, फिर चार फंदा सीधा, दो, तीन, चार, पाँच और छठा फंदा वापस स्लिप करेंगे। इन्हीं छह फंदों को हम बार-बार पूरी लाइन में दोहराएंगे। और लास्ट फंदा एज स्टिच है, उसे हम सीधा बुन लेंगे। तो इस तरह हमने पहली लाइन डिज़ाइन का पहला लाइन कंप्लीट कर लिया। रॉन्ग साइड से बुने हुए सारे फंदे हम उल्टा बुनेंगे और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे। तो हमने दो लाइन कंप्लीट कर लिया। अब ये डिज़ाइन का तीसरा लाइन है और प्राइमरी कलर से पहला फंदा सीधा बुन लेंगे। अब दूसरे वाले फंदे को पहले छोड़ देंगे, तीसरे वाले फंदे को बैक लूप से सीधा बना लेंगे और अब दूसरे फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर दो फंदा सीधा, फिर छठे फंदे को पहले हम सीधा बुनेंगे और फिर पांचवें फंदे को सीधा। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। पहले दूसरे फंदे को हम सीधा बुनेंगे और फिर प्राइमरी कलर वाले फंदे को सीधा। अब चार फंदों में से दो फंदे बचे हैं तो इन दोनों को हम सीधा बुन लेंगे और फिर प्राइमरी कलर वाले फंदे को हम पहले सीधा बुनेंगे। अब हमें इन चारों फंदों का जगह बदलना है तो पहले हम प्राइमरी कलर वाले फंदे को सीधा बुनेंगे और फिर सेकेंडरी कलर वाले फंदे को सीधा। और फिर इस साइड से पहले सेकेंडरी कलर वाले सीधे फंदे को बैक लूप से हम सीधा बुनेंगे और फिर प्राइमरी कलर वाले फंदे को सीधा। यानी ये स्लिप किए हुए फंदे एक फंदे के पहले और दूसरा फंदा एक फंदे के बाद चला गया और फिर दो फंदा सीधा। और फिर इन दोनों फंदों का हम आपस में जगह बदलेंगे। पहले सेकेंड प्राइमरी कलर का फंदा सीधा बुनेंगे, फिर सेकेंडरी कलर का फंदा सीधा और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे तीसरी लाइन में हमने स्लिप किए हुए दोनों फंदों को एक फंदे के आगे और एक फंदे के पीछे कर लिया। जितने हमारे पास स्लिप किए हुए फंदे थे सबको हमने एक फंदे के आगे और एक फंदे के पीछे कर लिया। इस तरह हमारा तीसरा लाइन कंप्लीट हो गया। अब चौथे लाइन में तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, फिर उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा उल्टा, एक, दो, और अब चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, और दो फंदा उल्टा, एक, दो, फिर चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, फिर दो फंदा उल्टा, एक, दो। और शुरुआत में भी हमने तीन फंदा सीधा बुना था तो लास्ट में भी तीन फंदा बचेगा जिसे हम सीधा बुन लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने आ, हमारे स्लिप किए हुए दो फंदे थे जिसे हमने एक फंदे के आगे और एक फंदे के पीछे किया था, तो उन चार फंदों को बीच में हमारे पास दो फंदे आ गए थे, तो इन चार फंदों को हम पीछे से सीधा बुनेंगे और जो दो फंदे अपनी जगह पे ही हैं उन्हें हम उल्टा बुनेंगे। तो देखिए ये हमारे जितने भी बने हुए हैं उन्हें हम सीधा बुनेंगे, बैक साइड से उन्हें हम सीधा बुनेंगे। जितने भी हमारे पास बने हैं उन्हें हमने सीधा बुना और बीच वाले दो फंदे जो बच गए थे उन्हें हमने उल्टा बुना। तो इस तरह हमने चौथी लाइन कंप्लीट किया। पांचवी लाइन में हम अपने सेकेंडरी कलर से बुनेंगे और तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। जो हमने तीन फंदे बैक साइड से सीधे बुने थे उन्हें हम वापस सेकेंडरी कलर से भी सीधा बुन लेंगे और ये दो फंदे जो हमने उल्टा बुना था इन दोनों को स्लिप कर लेंगे। अब फिर ये देखिए चार फंदे ये सीधे बुने गए थे तो इन्हें हम वापस सीधा बुन लेंगे। अब देखिए सामने से ये जो दो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं इन्हें हमें स्लिप करना है और ये जो चार फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं इन्हें हमें सेकेंडरी कलर से सीधा बुन लेना है। और ये दो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं तो इन्हें हमें स्लिप करना है और लास्ट में तीन फंदा उल्टा है, इन्हें हमें सीधा बुन लेना है। और रॉन्ग साइड से बुने हुए फंदे उल्टे और स्लिप किया हुआ फंदा वापस स्लिप कर लेंगे। बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा वापस स्लिप कर लेंगे। तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। डिज़ाइन का सातवां लाइन और सामने से और अपने प्राइमरी कलर के ऊन से दो फंदा सीधा।
अब देखिए, यहाँ पे हमने दो फंदा स्लिप किया था तो इन दोनों फंदों को एक फंदे के पहले और एक फंदे के बाद करेंगे। तो इसके लिए पहले हम प्राइमरी कलर वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे और उसके बाद सेकेंडरी कलर वाले फंदे को सीधा बुनेंगे। और इस साइड से पहले दूसरे फंदे को यानी सेकेंडरी कलर वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे बैक साइड से, फिर प्राइमरी वाले फंदे को सीधा बुनेंगे। तो देखिए, दोनों स्लिप किए हुए फंदे एक फंदे के पहले और एक फंदे के बाद चले गए। अब बीच में ये दो फंदा बचा है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। फिर हमारे ये दो स्लिप किए हुए फंदे आ गए तो इन्हें हम एक फंदे के पहले और एक फंदे के बाद बुनेंगे। तो इसके लिए पहले हम दूसरे फंदे को सामने की तरफ से ऐसे सीधा बुन लेंगे, फिर पहले फंदे को सीधा बुनेंगे। और इस साइड में पहले बैक लूप से दूसरे फंदे को सीधा बुनेंगे और फिर पहले फंदे को सीधा। तो इस तरह हमारे दोनों फंदे एक फंदे के आगे और एक फंदे के पीछे चले गए। देखिए, दोनों फंदों के बीच में दो फंदे आ गए हैं। दोनों ये स्लिप किए हुए फंदे के बीच में दो फंदे आ गए हैं और फिर दो फंदा सीधा। अब फिर हमारे पास ये स्लिप किए हुए फंदे हैं तो इन्हें हम एक फंदे के पहले और एक फंदे के बाद कर लेंगे। तो इसके लिए पहले स्लिप फन किए हुए फंदे को हम सीधा बुनेंगे, फिर हम पहले फंदे को सीधा, और इस साइड में पहले दूसरे फंदे को बैक लूप से सीधा बुनेंगे, फिर पहले फंदे को सीधा बुनेंगे और लास्ट में दो फंदे बचेंगे जिन्हें हम सीधा बुनेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे पास जितने ये वी हैं, जितने ये वी हैं यानी ये चार फंदे, इन्हें हमें बैक साइड से सीधा बुनना होगा और इन दो फंदों को हमें उल्टा बुनना होगा। यानी दो फंदा उल्टा, फिर उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार। अब देखिए यहाँ पे फिर ये दो फंदे आ गए तो इन्हें हम उल्टा बुनेंगे। और ये देखिए ये वी बना हुआ है तो इन चार फंदों को हम सीधा बुनेंगे।
और बीच के ये दो फंदे इन्हें हम उल्टा बुनेंगे। उन दूसरी ओर देखिए ये चार फंदे हमारे वी शेप वाले फंदे हैं तो इन्हें हम सीधा बुनेंगे। और लास्ट में दो फंदा है, इन दोनों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो आठ लाइन का ये हमारा डिज़ाइन है और यहाँ पे डिज़ाइन कंप्लीट होता है। और फिर इन्हीं आठों लाइनों को हम ऊपर ऊपर दोहराते चले जाएंगे। एक रंग के ऊन से दो लाइन बनाने के बाद अगला दो लाइन हम दूसरे रंग के ऊन से बना रहे हैं। तो डिज़ाइन देखिए बहुत ही खूबसूरत है। तो देखिए फ्रेंड, ये डिज़ाइन सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है, आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।